नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? अभी KVS ने लगातार दो तीन रिजल्ट दिए हैं, टीजीटी पीजीटी का दिया है और जेएसए स्टेनो का दिया है, नॉन टीचिंग जो पोस्ट है, और इनमें बहुत सारे बच्चे लगातार मैसेजेस कर रहे हैं। इवन हमारी अगर आप प्रीवियस वीडियोस देखोगे, उनके कमेंट सेक्शन में जाओगे तो लगातार बच्चों के कॉमन कॉमन क्वेश्चंस ये हैं कि सर हमारा जो CUTOFF से CUTOFF से ज्यादा नंबर था, इसके बाद भी लिस्ट में नाम नहीं है। CUTOFF से ज्यादा पाने के बाद भी लिस्ट में नाम नहीं है। ये सबसे बड़ी जो समस्या है बच्चों की, इसके लिए जो मैं एक आपका जो क्या पॉसिबिलिटी यहाँ पे हुई है, क्या इस पे फॉर्मूला लगा है, क्यों ऐसा हुआ है, रिजल्ट गलत है या फिर रिजल्ट सही है, हमारे सोचने का तरीका अलग है, इन सबको मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं। बच्चों सारी मेहनत आप लोग के लिए होती है। आप लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो। इस पूरे वीडियो में आप सब कुछ बहुत बेहतरीन तरीके से समझ जाओगे कि क्यों क्या कैसे हो रहा है और फर्दर एग्जाम में आपको क्या दिमाग में रख के चलना है ताकि आपके सिलेक्शन हो जाए, सिलेक्शन के नजदीक रहो, आप उस पार रहो, सिलेक्शन के इधर ना रहो, मतलब फेलियर ना झेलना पड़े जो इस बार बहुत सारे बच्चों को झेलना पड़ा है। अभी अगर मैं आपको यहाँ पे KVS की वेबसाइट की बात करूं तो KVS में आप जाओगे, अभी ये skill test for the post of finance officer, यहाँ पे अगर देखोगे इस पीडीएफ को अगर मैं ओपन करूं तो यहाँ पे CUTOFF लगा था, ये जेएसए का है और सारे बच्चे जानते होंगे, जैसे मैं जेएसए की बात करता हूं, बाकी स्टेनो इन समय तो पद कम थे। और यहाँ पे आप लोगों ने एक चीज देखा होगा कि जो CUTOFF है यहाँ पे CUTOFF जो जनरल का है, ठीक है, जनरल का 106 पे लगा हुआ है, ओबीसी का इक्यानवे पे लगा हुआ है, एससी का 88 पे लगा हुआ है। एक क्वेश्चन सबसे पहले दिमाग में ये आता है बच्चों की जनरली अगर आप किसी भी एग्जाम के रिजल्ट को देखोगे तो ओबीसी और जो अनरिजर्व्ड कैटेगरीज होती हैं उनके CUTOFF में बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता है। ये बात बिल्कुल सही है। आप अगर राज्य स्तरीय किसी परीक्षा को देखोगे या फिर किसी वैसे एग्जाम को देखोगे तो लगभग ये दोनों क्या होते हैं, बराबर ही होते हैं। लेकिन जब से कुछ एजेंसियां, जैसे अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश राज्य में अभी यूपी एसआई एएसआई में इक्वी परसेंटाइल मेथड लगा हुआ था, उसको भी मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा कैसे क्या हो रहा है। एनटीए जो होती है, क्योंकि आप जानते हो ये पूरा आपका KVS का है, ये एनटीए और सीबीएसई मिलकर करा रही है। पेपर बनाने बनाने का काम सीबीएसई का है और पेपर कंडक्ट कराने का काम एनटीए का है। तो ये जो इक्वी परसेंटाइल का फॉर्मूला लगा रहा है ये एनटीए ही लगा रहा है। और इस फॉर्मूले पे क्या हो रहा है, थोड़ा बहुत चेंजेस आ रहा है। इस कारण से अगर आप यूपीएसआई वाला रिजल्ट देखोगे तो उस पर भी करीबन दोनों में 10 नंबर का फर्क रहा है, इसमें भी 15 नंबर का लगभग फर्क है। 106 से इक्यानवे का देखा जाए तो लगभग 14 से 15 नंबर का फर्क आ रहा है। और ये फर्क क्यों है इस बात को मैं समझाता हूं। पहली बात देखो, इसमें क्या हो लग रहा है, इक्वी परसेंटाइल का फॉर्मूला लग रहा है। दूसरी बात ये लग रहा है कि ये जो आपका कैटेगरी है ना, ये जनरल मतलब अनरिजर्व्ड है। इसमें क्या होते हैं, इधर कैटेगरी के सारे बच्चे जिनके मार्क्स ज्यादा होते हैं वो सारे लोग इसमें आ जाते हैं। इस कारण से इसका CUTOFF क्या हो जा रहा है, बढ़ जा रहा है, और इसका CUTOFF क्या हो रहा है, कम रह जा रहा है। ये आपका जो संविधान में आपका फॉर्मूला चलता है रिजर्वेशन का, उसके अकॉर्डिंग चलता है। जनरली हम लोग के दिमाग में होता है कि जनरल मतलब कि जो सवर्ण होते हैं वही क्या, और वो होते हैं जनरल, जबकि ऐसा नहीं है। अनरिजर्व कैटेगरी ओबीसी के लिए भी, एससी के लिए भी, एसटी के लिए भी, इवन ऑल अदर कैटेगरीज के लिए जो अनरिजर्व कैटेगरी है वो ओपन होती है। अगर उनका उनके कट ऑफ से कहीं ज्यादा है या जनरल के कट ऑफ से ज्यादा है तो वो किसमें काउंट होते हैं, वो अनरिजर्व में काउंट होते हैं, ना कि वो अपने कैटेगरी में काउंट होते हैं, ताकि इनके, इनकी कैटेगरीज को फायदा दिया जा सके। ये हमारे संविधान का नियम है और इसमें कहीं ना कहीं सवर्णों को घाटा होता है, ये बात भी क्लियर है। इस पर ना मैं टिप्पणी कर पाऊंगा और ना ही कोई कर पाएगा। आते हैं सबसे बड़ी बात है कि इसमें कट ऑफ में, से ज्यादा नंबर होने के बाद भी, क्योंकि जब आपका आंसर की आया टीजीटी पीजीटी में भी और इवन आपका जेएसए में भी, और उसके बाद जब आपका रिजल्ट आया तो आपका लिस्ट में नाम नहीं है। इसका विपरीत ऐसे भी कह सकते हैं, बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका पहले लिस्ट में नाम नहीं था, उसके बाद में भी लिस्ट में नाम आ गया, और ऐसे बहुत सारे, और खासकर जो कैटेगरीज से बिलोंग कर रहे हैं एससी ओबीसी, इनके तो खासकर देखने को मिले हैं। उसका भी मैं कारण आपको समझाता हूँ समझाता हूं मैं आपको। ये एक जो एनटीए के द्वारा परसेंटाइल फॉर्मूला होता है उसको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने का प्रयास करूंगा एक एग्जांपल लेके कि कैसे सारी चीजें यहाँ पे होती हैं। अगर आप देखोगे सीधा मैं एक एग्जांपल पे आता हूं कि सपोज करो कि कोई एक एग्जाम हो रहा है, ठीक है, एग्जाम में आपके दो, दो दिन पेपर चल रहा है और प्रत्येक दिन दो शिफ्ट हो रहे हैं, मतलब टोटल चार शिफ्ट में, मतलब चार सेशन में पेपर हो रहा है। यहाँ पे बताया गया है कि कितने बच्चे एब्सेंट हैं प्रत्येक शिफ्ट में, कितने अपीयर्ड हैं, कितने टोटल हैं, टोटल में से इतने एब्सेंट हैं, इतने अपीयर्ड हैं, और उनमें से हाईएस्ट मार्क प्रत्येक शिफ्ट का कितना है और लोवेस्ट कितना है। खैर इससे बहुत ज्यादा मतलब नहीं है, आप हाईएस्ट वाले का देखो, वहां पे मैं बताऊंगा। अब आते हैं इसमें होता क्या है, इस फॉर्मूले को लगाने के लिए हम लोग करते क्या हैं, इस चीज को थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे हम लोग को इस पे कैलकुलेशन करते हैं। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि जैसे अगर आप यहां पे देख रहे होगे, ठीक है, इस, इस वाले, यहां पे मैं थोड़ा सा जूम कर दूं ताकि ये अच्छे से आप समझ पाओ कि अगर मैं केवल टॉपर्स को देखूं, टॉपर्स को देखूं तो सेशन वन में टॉपर जो है वो 200 नंबर पाया है, सेशन टू में टॉपर एक सौ चौरानवे पाया है, सेशन थ्री में टॉपर एक सौ अट्ठासी पाया है, सेशन चार में टॉपर मान लो फिर से 200 में 200 पा जाता है। एक 200 नंबर के मार्किंग पे हम लोग इस एग्जाम्पल को समझते हुए चलते हैं। तो यहाँ पे जो 200 जो टॉपर होते हैं उनका हमेशा 100 परसेंटाइल है, ये आप यहाँ पे समझते हुए चलना, उनका हमेशा ये 100 परसेंटाइल इसका भी है, 100 परसेंटाइल इसका भी है, 100 परसेंटाइल इसका भी है। परसेंटाइल का फॉर्मूला ही यही होता है। परसेंटाइल निकाला कैसे जाता है कि भाई सपोज करो कि कोई बच्चा है, कोई पूरे लिस्ट में मान लो कि चलो 100 बच्चे में से मैं इक्यानवे बच्चों को ले लूं और इक्यानवे बच्चे का मान लो नंबर है 150, तो उस 150 नंबर से कितने नंबर बराबर या उससे कम जो पाते हैं उनकी संख्या बटे उस शिफ्ट में टोटल जितने बच्चे अवेलेबल है उनकी संख्या गुणे 100 कर देते हैं तो हमारा परसेंटाइल आ जाता है। ये एक रैंक बताता है, ये उल्टे क्रम में डिक्रीजिंग ऑर्डर में रैंक बताता है। परसेंटाइल बताता है कि कितने परसेंटेज लोग आ, से आप ऊपर हो। जैसे जो टॉपर होगा वो क्या होगा, आप 100% बच्चों से ऊपर हो, मतलब आप सबसे ऊपर हो, और जो सबसे कम पाएगा मतलब आप 100% बच्चों से नीचे हो, मतलब आपकी जो परसेंटाइल बनेगी वो जीरो तो नहीं बनेगी बट एक दशमलव।
जीरो के आसपास बनेगी या पॉइंट नाइन नाइन परसेंटाइल बनेगी, कभी इसमें जीरो नहीं होती है क्योंकि आगे हमेशा एक बटे टोटल हो जाता है तो वो जीरो बटे टोटल कभी नहीं होगा, है ना, इसलिए आपका क्या होता है, माइनस का होता है। खैर ये चीजें शायद ज्यादा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगे, जैसे आप देख सकते हो ये जीरो एग्जैक्ट नहीं है, zero point zero zero three five है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो ये सबसे लोवेस्ट वाले का है। आते हैं हम लोग कि कैसे इस परसेंटाइल में ये फर्क क्यों डाल रहा है, तो उसको एग्जाम्पल को समझने के लिए जैसे अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग बच्चों के रॉ मार्क्स हैं। मैं आपको केवल दो बच्चों पे फोकस करने को बोलूंगा, एक जो टॉपर है और एक जो सेकंड टॉपर है। अभी आप देखो कि सेकंड टॉपर का जो पहला शिफ्ट है उसका एक सौ बानबे नंबर पे परसेंटाइल उसकी कितनी बन रही है, निन्यानवे दशमलव नौ छह नौ एक चार चार, और जबकि एक सौ बानबे नंबर ही दूसरे शिफ्ट में एक बच्चा पा रहा है, ये पहले शिफ्ट का ये दूसरे शिफ्ट का, शिफ्ट में दोनों नंबर बराबर है लेकिन परसेंटाइल में अंतर आ गया। इस परसेंटाइल में अंतर इसलिए आया है क्योंकि हो सकता है कि इस शिफ्ट में नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अलग रहे हो, टोटल अपीयर्ड कैंडिडेट्स अलग रहे हो, पहला उस पर डिपेंड करता है, दूसरा डिपेंड करता है कि उस मार्क्स से नीचे कितने बच्चे हैं उस पर डिपेंड करता है कि इसकी परसेंटाइल क्या बनेगी। तो एक ही मार्क्स पे परसेंटाइल अलग-अलग हो सकते हैं, भले ही स्लाइटली हो, बहुत ही पॉइंट में हो। दूसरी बात मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि अगर शिफ्ट तीन और शिफ्ट चार को देखो तो सेम परसेंटाइल अगर आप इस शिफ्ट में देखोगे 99.969144, 99.969144, लेकिन इसमें जो मार्क्स है एक सौ छियासी है और पहले शिफ्ट में, ये थर्ड शिफ्ट का है, पहले शिफ्ट में एक सौ बानवे, मतलब पहले शिफ्ट का एक सौ बानवे वाला बच्चा भी और थर्ड शिफ्ट का एक सौ छियासी वाले बच्चे का परसेंटाइल क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। तो सबसे पहले करते क्या है कि हम इन अलग-अलग शिफ्ट के सबके अपने परसेंटाइल निकाल लेते हैं और परसेंटाइल निकालने के बाद अब क्या करते हैं, इस परसेंटाइल के आधार पे ये जो परसेंटाइल वाला कॉलम है, इन चारों जितने यहाँ पे चार शिफ्ट हैं, जितने शिफ्ट होते हैं सबको क्या कर दिया जाता है, मर्ज कर दिया जाता है। अब मर्ज करने में होता क्या है कि यहां पे सपोज करो कि 99.969144 परसेंटाइल है, ये जो दूसरे नंबर पे है इसमें, तो ये भी क्या आ जाएगा, ये भी बराबर परसेंटाइल है, तो ये इसके क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा। और अगर इसके बराबर आ जाएगा तो इसका एक सौ बानबे नंबर उसके एक सौ छियासी नंबर के बराबर आ गया, क्योंकि दोनों के परसेंटाइल सेम है। ऐसे ही उसके नीचे अगर ये परसेंटाइल है, उसके नीचे परसेंटाइल है, तो सभी का परसेंटाइल का डिक्रीजिंग ऑर्डर में क्या कर दिया जाता है, एक लिस्ट तैयार कर दी जाती है, जो मैं अगले आपको पेज पे समझा रहा हूं कि ये आपका क्या कर दिया गया, ये आपका एक अलग से सारे जितने भी शिफ्ट हुए सारे बच्चों को परसेंटाइल के डिक्रीजिंग ऑर्डर में क्या कर दिया गया, यहां पे अरेंज कर दिया गया। अब इसमें होता क्या है कि आपने देखा कि जैसे जो चारों टॉपर है, ये भी टॉपर है, ये भी टॉपर है, ये भी टॉपर है, ये भी टॉपर है, तो जाहिर सी बात है चारों टॉपर के मैंने बताया परसेंटाइल तो 100 होगा, तो वो चारों एक ही कॉलम में आ गए क्योंकि चारों के परसेंटाइल बराबर हैं, भले ही मार्क्स अलग अलग है, एक 200 पा रहा है, एक एक सौ चौरानवे पा रहा है, एक एक सौ अठासी पा रहा है, एक 200 पा रहा है। तो इन शॉर्ट आप ऐसे समझो कि एक बच्चा 188 पा रहा है, एक बच्चा 200 पा रहा है और दोनों के ही परसेंटाइल क्या है, 100 है।
दोनों के ही परसेंटाइल क्या है, हंड्रेड है। तो ज़ाहिर सी बात है कि इस बच्चे को क्या होगा, फ़ायदा होगा, इस बच्चे को क्या होगा, नुकसान होगा। क्योंकि अगर इसका टॉपर 188 पा रहा है, इसका मतलब ये शिफ्ट क्या रही होगी, टफ रही होगी, और ये 200 में 200 पा रहा है, इसका मतलब ये शिफ्ट आसान नहीं होगी। तो हम इसका क्या निकालते हैं, एवरेज निकालते हैं, इसका निकालते हैं एवरेज। और एवरेज निकालने के बाद भाई सबका एवरेज निकालोगे तो लगभग एक सौ पंचानवे दशमलव आएगा, मतलब कि जो 200 पाया है उसका पांच नंबर कम हो गया और जो 188 पाया है उसका सात नंबर ज्यादा हो गया। तो इस वाले फॉर्मूले में ज्यादा वालों को कम हो जाता है, कम वालों का ज्यादा हो जाता है, ये भी आप समझते हुए चलना। अच्छा, इसमें आप देख रहे होगे कि यहाँ पे तो 100 परसेंटाइल के बराबर चारों लोग थे तो कर दिया गया, लेकिन यहाँ पे दो, दो ब्लैंक यहाँ पे दूसरे वाले में खाली कर दिया गया। क्यों? क्योंकि इस परसेंटाइल के सापेक्ष में केवल दो बच्चे बराबर थे, शिफ्ट वन और शिफ्ट थ्री का कोई बच्चा बराबर नहीं था। तो इसको सबसे पहले हम एवरेज निकालने के लिए भरते हैं, इसमें लगाते हैं इंटरपोलेशन का फॉर्मूला। ये ज्यादा गणित है, इसे आपको बहुत ज्यादा डीप में समझने की जरूरत नहीं है, बस मैं आपको इन शॉर्ट बता देता हूं इसकी वैल्यू भरी कैसी जाती है। इसमें हम क्या करते हैं, सपोज करो कि यहां पे जो मार्क्स रहता है उसमें क्या जोड़ देते हैं, इसका मार्क्स ये 200 माइनस एक सौ बानवे, इसके मार्क्स बटे माइनस इसका मार्क्स बटे इसकी परसेंटाइल माइनस इसकी परसेंटाइल इंटू इसकी परसेंटाइल माइनस इसकी परसेंटाइल कर देते हैं, तो लगभग इसके क्लोज वैल्यू 99.99 ऐसे करके ही इसकी भी वैल्यू आ जाती है। इंटरपोलेशन मेथड से इसकी वैल्यू आ जाती है इन दोनों के करीब, मतलब यहां पे जो वैल्यू आएगी वो इन दोनों के एक एवरेज वैल्यू के बराबर आती है, क्योंकि हमें यहां पे इस कॉलम को बनाना है तो इनके एवरेज में लेके चलते हैं, मतलब इसके इसके बीच में ये वैल्यू होगी। जैसे मैं इस चीज को आपको दूसरे वाले पेज पे समझाता हूं कि यहां पे मैंने भर दिया, एक 200 पाया था, एक एक सौ बानवे पाया था, और यहां पे इंटरपोलेशन मेथड से एक सौ निन्यानवे दशमलव सात पांच, इसे एग्जैक्टली एवरेज नहीं कहेंगे बट इंटरपोलेशन को एज अ एवरेज बोल सकते हो। और इंटरपोलेशन में नियम यह होता है कि हमेशा ज्यादा वाले की तरफ शिफ्ट होता है, तो आप देख रहे होगे 200 में से 199 की तरफ शिफ्ट हो रहा है, मतलब एक सौ बानवे की तरफ कम हो रहा है। एवरेज होता तो इन दोनों के बीच में आता, मतलब एक सौ छियानवे होता, बट इंटरपोलेशन में ज्यादा वाले की तरफ शिफ्ट होता है, इस कारण से आपका नंबर यहां पे आया। अब ऐसा करके जितने भी ब्लैंक रहते हैं सबको हम कर लेते हैं, भर लेते हैं और सबका निकाल लेते हैं एवरेज। इसका भी एवरेज ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये बटे चार, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये बटे चार, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये बटे चार। और जो हमारा एवरेज निकाल के आता है, ये देखो नॉर्मलाइज मार्क्स, उसी को बोलते हैं नॉर्मलाइज मार्क्स। अब इतनी कहानी में आपको केवल ये पेज समझने की जरूरत है, बाकी आप समझिए, उतना जरूरत नहीं है। ये सारा परसेंटाइल इक्वी परसेंटाइल इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इन चारों टॉपर की परसेंटाइल बराबर है, इक्वल है। परसेंटाइल इक्वल हो गया मतलब इक्वी परसेंटाइल हो गया, चार बच्चों की परसेंटाइल बराबर, दो बच्चों की परसेंटाइल बराबर, दो बच्चों की परसेंटाइल बराबर, ऐसे दो बच्चों की परसेंटाइल बराबर, तो हम इसे बोलते हैं इक्वी परसेंटाइल। अब ऐसे होता क्या है कि 200 वाला भी, एक सौ चौरानवे वाला भी, एक सौ अठासी वाला भी, 200 वाला भी, सबके परसेंटाइल बराबर है। तो इसका जब हमने एवरेज निकाला तो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कितना आया, 195.5 आया। अब आप समझना, वही मैं बोल रहा था कि जो 188 पा रहा है जाहिर सी बात है उसकी शिफ्ट क्या है, कठिन है, और जो 200 पा रहा है उसकी शिफ्ट क्या है, आसान है। तो आसान शिफ्ट वाले का नंबर कम किया जाएगा क्योंकि उसका मार्क्स भले ही 200 पा रहा था उसको काउंट किया जाएगा एक सौ पंचानवे पाँच। और जो बच्चा 188 पा रहा था उसका मार्क्स क्या कैलकुलेट किया जाएगा, उसका मार्क्स लिखा जाएगा एक सौ पंचानवे दशमलव पांच। तो इस वाले का क्या हो गया, इसका तो हो गया फायदा, इसका क्या हो गया, इसका फायदा हो गया, और इसका क्या हो गया, इसका नुकसान हो गया। इसलिए क्या होता है, आसान शिफ्ट वालों का हमेशा नुकसान होता है और कठिन शिफ्ट वालों का हमेशा क्या होता है, फायदा होता है इस मेथड में, और यही चलता है नियम। ऐसे अगर आप थोड़ा सा और में आओ तो देखो, एक इस शिफ्ट को ऑब्जर्व करो, एक बच्चा अठासी पाया इस परसेंटाइल पे, हम परसेंटाइल 89 परसेंटाइल पे बात कर रहे हैं, 88 89 जो भी हो, मुझे क्लियर नहीं दिख रहा है, शायद आपको क्लियर दिख रहा होगा क्योंकि मैं बोर्ड के पास हूं। तो 88 यहाँ पे 82.58004, यहाँ पे 112.73, यहाँ पे 98, और इसका जो आया है ये 96, 96.9275 समथिंग करके यही लिखा हुआ है, 95 है या 96 समथिंग करके जो भी हो, मुझे क्लियर नहीं दिख रहा है बट आपको क्लियर दिख रहा होगा, आप मुझे बता देना क्या लिखा हुआ है। अब आप देखो कि 88 नंबर पाया था उसका भी छियानबे हो गया, 8 नंबर का फायदा हो गया, और जो 82 नंबर पाया था उसका भी छियानबे हो गया, मतलब 8 से 14 नंबर का कितना बड़ा उसे जंप मिला। और 112 नंबर पाया था उसका छियानबे हो गया, मतलब 12 4 16 नंबर कम हो गया। तो जाहिर सी बात है कि अगर, और ये 89 जैसे जैसे परसेंटाइल नीचे जाएगी डिफरेंस उतना ज्यादा क्रिएट होता जाएगा, उतना ज्यादा फायदा और नुकसान होता जाएगा। तो इस मेथड पे होता क्या है कि जो बच्चे टॉपर्स पे होते हैं, टॉपर लिस्ट पे होते हैं, उनको नुकसान कम होता है या उनको फायदा भी कम मिलता है। फायदा तो भी ज्यादा मिलता है बट नुकसान कम मिलता है। लेकिन अगर आप कम परसेंटाइल पे हो, स्कोर आपका कम है, तो क्या होगा है, आपका जो डिफरेंस आता है वो ज्यादा आता है। पहला रीजन आपका ये है। दूसरा रीजन ये है कि इस मेथड में कि जो शिफ्ट सबसे कठिन होती है उसको बहुत तेजी से फायदा मिलता है। तो आप ईश्वर से यह प्रार्थना करो कि आगे कोई भी पेपर देने जा रहे हो जिसमें ये फॉर्मूला लग रहा है उसमें आपकी सबसे कठिन शिफ्ट हो। अगर आपकी सबसे कठिन शिफ्ट हो गई, बच्चे क्या सोचते हैं कि पेपर हमें आसान मिल जाए, मेरा आसान हो जाए, मार्क्स बहुत अच्छा आ जाए, उनका हमेशा घाटा होता है। कभी भी पेपर बहुत आसान आ जाए तो खुश मत होइए। दूसरी बात, एक चीज मतलब परम सत्य है कि जब आप लोग सेंटर से बाहर निकलते हो, मैं हमेशा एनालिसिस कराता रहता हूं, तो आप लोग का यही कहना था सर मेरा शिफ्ट बहुत टफ था, मेरा शिफ्ट बहुत टफ था। यार हर बच्चे को अपना शिफ्ट टफ ही लगता है, लेकिन सही आंकड़ा कौन बताता है? सही आंकड़ा तो जिसके पास आंकड़ा है सारे वही बताएगा। वो ना मैं हूं ना आप हो ना कोई है, वो केवल और केवल एजेंसी है। अगर सारे बच्चे के 100% आंकड़ा किसी के पास है तो वो केवल वो एजेंसी है जिसने वो पेपर कंडक्ट कराया है, और वो एजेंसी डिसाइड करती है, वो भी एजेंसी नहीं डिसाइड करती, एजेंसी का कैलकुलेशन डिसाइड करता है कि कौन सा शिफ्ट सबसे कठिन है और कौन सा शिफ्ट क्या है सबसे आसान है। तो जो सबसे कठिन शिफ्ट होती है उसको सबसे ज्यादा फायदा मिलता है। आप लोग को मैं देखता हूं बहुत सारे टीचर बोलते हैं या बहुत सारे यूट्यूब पे आप लोग कमेंट करते रहते हो, अच्छा तुम पेपर दो तब समझ में आया कौन सा कठिन था कौन सा आसान था। बेटा कठिन आसान सबको सबको अपना शिफ्ट कठिन ही लगता है, वही मैं बात बोल रहा हूं, बट वो डिपेंड करता है आपके पोर, आप अकेले तो हो नहीं, उसमें हजारों लाख लाख बच्चे हैं, तो उनके एवरेज पे डिपेंड करता है ना कौन सा शिफ्ट कौन सा ज्यादा। और इस नियम में तो एक शिफ्ट का एवरेज का काम खत्म कर दिया गया, क्योंकि एक शिफ्ट का अगर आप कॉलम वाइज एवरेज निकालोगे तब तो पूरा फिर आपको डेविएशन मेथड लगाना पड़ेगा, और डेविएशन में फिर क्या होता था, जैसे एसएससी में नॉर्मलाइजेशन लगता था, बहुत ज्यादा जो टोटल मार्क्स 200 होते थे 200 से 220 230 पहुँच जाते थे, तो डेविएशन फॉर्मूला काम नहीं करता है जल्दी। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे 200 के अंदर ले जाता है और ये थोड़ा ज्यादा सटीक फॉर्मूला है, इसलिए इसको यूज किया जाता है। तो ऐसे बच्चे जिनको लग रहा है कि बच्चे के हमारा पहले क्या था, नाम था हमारा लिस्ट में, नाम क्या हमारा पहले जो था कट ऑफ से ज्यादा नंबर था, इसके बाद भी मैं लिस्ट से बाहर हुआ हूं, तो उसका जो वो इसलिए हुआ है क्योंकि आपने क्या लगाया है, इक्वी परसेंटाइल का फॉर्मूला लगाया है। और हो सकता है अगर आपका कम हुआ है तो जाहिर सी बात है आप आसान शिफ्ट से रहे हो, और अगर आपका बढ़ा है तो आप कठिन शिफ्ट में रहे हो। तो एग्जाम देने के बाद भी रिजल्ट तक आप लोग वेट कर लिया करो। जरूरी नहीं होता है कि आपके अगर मार्क्स कम आ रहे हैं तो आप फेल ही हो जाओ। जेएसए में मैंने अभी KVS के जेएसए का रिजल्ट आया, बहुत सारे बच्चे सीपीटी की तैयारी कर रहे हैं, सीपीटी का कोर्स Pariksha Plus पे चल रहा है, बहुत बेहतरीन, और उसमें बहुत सारे बच्चे इसलिए रुके हुए थे कि जब हमारा रिजल्ट आ जाएगा तब हम करेंगे। और अब समय कितना मिल रहा है बच्चों आपको, 13 मई को आपका पेपर हो जाएगा। आज तारीख क्या है, मई लगने वाली है, है ना, अप्रैल का अंतिम दिन चल रहा है। तो इसका मतलब ये हो गया कि अब आपके पास 10 दिन बचा, 10 दिन में आप टाइपिंग कहां से कर लोगे अगर आप खाली बैठे रहे तो। अगर आपको कोई अध्यापक कहता है, आप मेरे पे तो विश्वास कर सकते हो, मैं आपके सामने कभी अनर्गल बातें तो करने आता नहीं हूं। हमेशा अगर मेरे पास जेन्युइन इन्फॉर्मेशन होती है, जेन्युइन चीजें होती है, जेन्युइन राय, मैंने आपको ये भी बता दिया था KVS का एग्जाम कब होगा, मैंने आपको जैसे का, मैंने पीआरटी की भी डेट बता दी थी, ये भी बता दिया था कि जल्दी हो जाएगा, एग्जैक्टली मैंने आपको वीक नहीं डेट पर वीक बता दिया था। तो थोड़ा सा आप बिलीव कर सकते हो कि अगर आलोक सर आते हैं तो थोड़ी बहुत तो इन्फॉर्मेशन जो देते हैं वो सटीक ही देते हैं। बट बहुत सारे बच्चे अब 10 दिन में आप लोग क्या तैयारी कर लोगे, मैं देख रहा हूं, मैं उन सारे बच्चों को कह रहा हूं, अभी पिछले केवल जब से रिजल्ट आया है 2 दिन में साढ़े चार सौ से ज्यादा एडमिशन आए हैं सीपीटी में केवल। तो ये अब मैं कई बार टीम में डिस्कस कर रहा हूं कि ये बच्चे क्यों कोर्स खरीद रहे हैं, बेचारों का नुकसान हो जाएगा, या तो आप पहले से तैयार किए तो बात अलग है, लेकिन चलो ठीक है, वो आपकी अपनी समझ में, उस पर ज्यादा टिप्पणी नहीं करूंगा, वो आप पे डिपेंड है। बट इतना समझो कि जो आपका रिजल्ट है उसमें कोई गलत नहीं है। ऐसे ही बहुत सारे रेज हुए थे क्वेश्चन, तो सीबीएसई ने तुरंत ही एक KVS की वेबसाइट पे वो अपडेट कर दिया था कि भाई आप पहले जो आंसर किया थी आपने उससे मैच किया होगा, बट आंसर की के बाद कुछ आंसर्स भी बदले, उसके बाद नॉर्मलाइजेशन, हालांकि टीजीटी पीजीटी में तो नॉर्मलाइजेशन लगा नहीं, तो उसमें तो केवल उसमें कारण ये था कि आपका आंसर की से मैच के बाद उसमें क्या हुआ था, जब क्वेश्चन रेज हुए थे तो उसमें कुछ सारे क्वेश्चन गलत या सही हटा दिए गए थे, इस कारण से चेंज आया। बट आपका जेएसए में हो गया या पीआरटी में हो गया, पीआरटी का रिजल्ट भी अभी आपका मई के फर्स्ट वीक में ही आ जाएगा, मैं आपको बता रहा हूं। तो इसमें भी जब आपका हुआ है, इसमें नॉर्मलाइजेशन लग रहा है और इसमें नॉर्मलाइजेशन लग रहा है, तो अगर आपका कम शिफ्ट में भी मतलब कम नंबर भी है तो हो सकता है आप सेलेक्ट हो जाओ, तो आप अपने अगले चरण की तैयारी स्टार्ट किए रहा करो। बाकी अगर उम्मीद है कि इस चीज से आपको थोड़ी सी दिमाग में संतुष्टि हुई होगी कि हाँ इस तरीके से चलता है तो हमारा रिजल्ट ऐसे हुआ है, बाकी कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी खराब नहीं है, ठीक है, रिजल्ट ठीक है अपनी जगह पे। जिन बच्चों का नहीं हो पाया उनसे बोलूंगा निराश मत होइए, आगे अपॉर्चुनिटीज आपके लिए हैं, और जिन बच्चों का हो गया है वो पूरा दम लगा दीजिए बच्चों अपने अगले चरण को क्लियर करने के लिए, शायद दोबारा मौका बहुत मुश्किल से मिलता है, ये बात आप भी जानते हो।
तो उम्मीद है मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी, जेन्युइन लगी होंगी। अगर आप चैनल पे नए हो तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। जितना मैं आपके लिए मेहनत करता हूं उसके बदले थोड़ा सा आपसे सपोर्ट चाहता हूं कि मेरी जेन्युइननेस, जो मैं मेहनत करता हूं, जो मैं एनालिसिस करता हूं, उसके बदौलत आप कुछ ना करो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट और कम से कम सब्सक्राइब चैनल कर लिया करो। आपके सहयोग से ही हम लोग को और भी अच्छा करने की प्रेरणा मिलती है। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।